हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल aushadhigyan पे। jay Shri Krishna दोस्तों सभी को। दोस्तों आज आपके सामने मैं आक का पौधा लाया हूं, जिसको कहीं-कहीं मदार के नाम से जाना जाता है। दोस्तों आप इस पौधे को पहचान लीजिए अच्छे से और हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। दोस्तों आपके क्षेत्रों में पाया जाता है। दोस्तों यह दो प्रकार का पाया जाता है, एक रेड रेड उसमें फूल निकलते हैं और दूसरा सफ़ेद सफ़ेद। दोनों ही मदार के फूल जो है तो भगवान शिव जी को बहुत ही प्यारे होते हैं। दोस्तों आज इसके हम समझेंगे औषधि गुण को। दोस्तों इसके पत्ते और दूध और जड़ को भी हम समझेंगे, उसका उपयोग किस जगह पर और कैसे उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों सर्वप्रथम साथियों, अगर आपके किसी भी पार्ट में दांत khaj khujli या फिर पिंपल्स निकलते हैं तो दोस्तों उसमें इसके दूध का उपयोग आप कर सकते हैं। दोस्तों कैसे करना है, एक कटोरी में इसको दूध निकाल लेना है कुछ इस तरह से, जैसे पत्ते तोड़ेंगे आप उसमें से दूध निकलेगा। एक कटोरी दूध में कम से कम एक चम्मच आप दूध निकाल लीजिए एक कटोरी में। और उसमें दोस्तों सरसों या तिल का तेल हो दोस्तों ज़्यादा अच्छा है अगर सरसों का तेल मिल जाए तो उसमें करके आप उसको मिक्स कर लीजिए अच्छे से किसी कटोरी में। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक रुई ले लेनी है या फिर कॉटन का कपड़ा हो उसका फूहा टाइप का बना लेना है। और बनाने के बाद दोस्तों उसको एकदम भिगा लेना है दोनों को। और जिस भी पार्ट में आपके दांत या खाज खुजली हो उसमें हल्का हल्का सा लगाएं। दोस्तों ज़्यादा नहीं लगाना है और याद रहे आपको जनन अंगों पर नहीं लगाना है, नहीं तो फिर जख्म बना देगा और जख्म बनाने पर आपको नारियल का तेल यूज़ करना होगा। दोस्तों आप इसको बहुत ही सावधानी पूर्वक से उपयोग करें। दोस्तों इसके दूध का उपयोग दांतों के दर्द के लिए भी किया जाता है। पर दोस्तों अगर किसी दांत को हमको निकलवाना होता है तो दोस्तों अगर किसी बहुत दिन से दर्द दे रहा है और उसको निकलवाना है, उसके दूध का उसमें लगाया जाता है तो क्या करता है उसको हलचल करके निकाल देता है। दोस्तों याद रहे लगाते समय आपको अन्य दांतों पर इसका दूध जो है तो नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो फिर अन्य दांतों में भी हिलने की समस्या हो जाएगी। और दोस्तों इसका बहुत ही अच्छा उपयोग है। अगर किसी स्त्री को बांझपन की समस्या है तो दोस्तों एक मदार का पौधा ले लीजिए जिसमें एकदम फूल आए हों, पौधा जवान हो, अच्छा हो और जिसमें फूल निकल आए हों, उसकी उसको निकाल लीजिए, खोल लीजिए, उसकी जड़ जो है तो उसको सुखवा लीजिए। सुखवाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, उसका एक पाउडर बना लेना है। पाउडर बनाने के साथ साथ आपको दस ग्राम उस चूर्ण को लेना है, पाउडर को, और साथ में गाय के घी के साथ में सुबह सुबह खाली पेट देना है। दोस्तों, आपको बहुत ही अच्छा सुख मिलेगा और बहुत ही आपको संतान प्राप्ति की सुख मिलेगी और आपके जो समस्या है वो ख़त्म होगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको मदार यानी आग के पौधे की जानकारी अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।